ये हमने इसमें नॉर्थ ले लिया और ये इसमें अभी साउथ ले लिया। ये देखो अब शुरू यहाँ से करते हैं कि सबसे पहले हमने Coil दिखाए बच्चों ये, तो हमने अभी जो इसे प्लेस किया हुआ है बेटा ये है, तो इसका मतलब आप ये समझेंगे कि magnetic field लाइन इसके बीच से पास हो गई। तो magnetic field लाइन ये इधर बेटा नॉर्थ है और उस तरफ साउथ। और फिलहाल कंडीशन ये है कि मैं इसको आपको समझाने के लिए थोड़ा सा डार्क ले लेता हूँ, रेड। तो इस पोजीशन में ईएमएफ कितना इंड्यूस्ड होगा, जीरो मार्क। अब इसी से रिलेट करके चलते हैं अपने साइनसॉइडल वेवफॉर्म को। अच्छा जी, अब ये भी बताते रहना मुझे कि ये फिलहाल कौन सा एंगल दिख रहा है तुम्हें, इलेक्ट्रिकली या मैकेनिकली है? अभी जिसे तुम आंखों से ऑब्जर्व कर पाओगे ना तो वो मैकेनिकली ही है, इलेक्ट्रिकली एंगल कभी दिखाई थोड़ा ना देता है, सप्लाई आ रही है हमें क्या पता। तो फिलहाल ये बताओ कि इस magnetic field से, magnetic field एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है, ये पहले से लिखवाया है। फिलहाल ये बताओ कि इस Coil की जो पोजीशन थी इस magnetic field के रेस्पेक्ट में तुम्हें आंखों से कैसे दिखाई दे रही है, 90 पर रखी है ना, तो यानी कि ये मैकेनिकल डिग्री है, ये डिफरेंट थिंग है, ये इसके रेस्पेक्ट इलेक्ट्रिकल है। अब मैंने ये कहा कि फिलहाल ये जो पोजीशन है इसकी हमने फर्स्ट मान लिया, तो भाई फर्स्ट पोजीशन पे इस पे कोई ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा क्या? नहीं है भाई, इलेक्ट्रिकली और मैकेनिकल का मतलब यही है। अब आपने यहां से इसको <clears throat> हमने रोटेट करवाया जी एक और पोजीशन में, तो ये वाला जो किनारा था इसमें ये रेड कर दिया और ब्लू ये रखा हमने।
तो अभी ये सेकंड पोजीशन है, तो ये कंडीशन कौन सी है, parallel to the magnetic field, EMF आना तय है, लेकिन देखो मैकेनिकल एंगल कितना है, जीरो। भाई मैकेनिकली ये कितने पर प्लेस है, जीरो पर, लेकिन इलेक्ट्रिकली जो हमें मिलेगा ये, ये तो यहाँ इलेक्ट्रिकल में थीटा is equal to 90 पर मैक्सिमम होता है। अब हमने इसको उल्टा घुमा के मतलब रेड को बेटा इस तरह भेज दिया। अच्छा इस वाली से ये पोजीशन क्या है, अरे इसमें लाल वाली साइड इधर है, मैंने घुमा के इसको पहले यहाँ लाया, फिर अपना यहाँ पर रेड कर दिया, तो यहाँ से ये कितना हो गया, 180 तो हुआ ना भाई, हम 360 घुमाना चाह रहे हैं ना इसको। अच्छा तो 180 का मतलब भी आप तो परपेंडिकुलर ही समझेंगे ना भाई, 90 का मतलब ऊपर होता है तो 180 मतलब नीचे आ जाएगा। तो जब भी जैसे भी ये पोजीशन 1 थी, सेकंड पोजीशन ये बेटा, और थर्ड पोजीशन फिर से ये देखने को मिली 180, और कौन सी वाली पोजीशन है अभी ये थर्ड। चलो जी नेक्स्ट वाली कंडीशन ये है, पहले इस तरफ रेड था, अब इस तरफ भेज देते हैं हम लोग ब्लू, और रेड को हमने इस तरफ भेजा। अब चलो बताओ जी, अगर भाई ये पॉजिटिव ईएमएफ इंड्यूस कर रहा है इस तरफ, तो इसको हमने घुमा के ये वाली किनारे इधर कर दिया, तो ये निगेटिव मैक्सिमम करेगा। तो हमने इसको मान लिया जी फोर्थ वाली, ये होगी थर्ड, और ये जुम के हमने फोर्थ। तो इलेक्ट्रिकली कितना है यहाँ, फोर्थ वाली कंडीशन में 270 है। अरे पहले ये वाली साइड इस तरफ थी, तो घुमा रहे हो ना पूरा, तो फिर आप इस पोजीशन में लेकर आगे रेड को आपने इस तरफ कर दिया ये। अच्छा जी, फिर से वापसी उसी वाली कंडीशन में करो जहाँ से आपने शुरुआत की थी वो वाली। तो ये वाली साइड इसमें ब्लू है, ये वाली साइड इसमें रेड है।
पांचवी पोजीशन हम फिर यहीं पहुंच गए जी। तो ये क्या होगा देखो बेटा, ये कितना जी, थ्री सिक्सटी, ये पोजीशन हमें दिख रही है जी, देखो यहाँ फिफ्थ वाली। तो जब भी कभी magnetic field हम लोगों ने स्टेशनरी रख के कंडक्टर को हम रोटेट करवा रहे हैं, तो हमने अलग-अलग पोजीशन में इसको मार्क किया है। और दोस्त ये मैं थोड़ा सा एफर्ट यहाँ पर इसलिए लगा रहा हूँ कि मेरे लिए समय की बचत हो जाएगी फिर मशीन में, नहीं तो फिर ये सब कहानी मुझे वहाँ पर समझानी पड़ती तुम्हें। तो अगर हमने Coil को देखो अलग-अलग पोजीशन में रखा है, ये पूरा का पूरा जो सिनेरियो है ना ये मैकेनिकल है। अभी सिर्फ दो ही पोल लिए, एन और एस जे, और ये जो ये सिनेरियो है ये इलेक्ट्रिकल। देखो मैकेनिकली सेकंड वाले में coil mechanically parallel to the magnetic field है, लेकिन इलेक्ट्रिकली यहाँ मैक्सिमम दिख रहा है। और ये जब हमने बनाया तो इलेक्ट्रिकली डिसाइड कहाँ से होता है, E directly proportional to sine theta. अरे कहने का मतलब इलेक्ट्रिकली ई बराबर में ई मैक्स साइन थीटा नहीं लिखते क्या? तो जो थीटा एंगल है विद रेस्पेक्ट टू इलेक्ट्रिकल है ना। तो हमें क्या देखने को मिला अभी, मैं Coil के घुमाने की बात कर रहा हूं। तो बेटा अगर ऑब्जेक्टिव आपको मिले कि किसी भी Coil में अधिकतम इंड्यूस्ड ईएमएफ कब होगा, तो आप सीधा टिक करना। गेट और ईएस में तीन तीन बार ये रिपीट हो चुका है, दो दो तीन तीन बार सवाल, तो अब जेई के लिए इंपॉर्टेंट है। आप कहना कि जब वो coil parallel to the magnetic field होगा। और इस पूरे एनालिसिस में एकमात्र वही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैक्सिमम लोगों को ये लगता है कि जब भी parallel to the magnetic field है तो वहां पर जीरो हो जाता है। तो parallel to the magnetic field का मतलब है, देखो ये वाली कंडीशन को मैं लिखा रहा हूं बेटा, इसमें मैकेनिकली यहां पर क्या है कि coil placed parallel to the magnetic field, ठीक है। छोटू मेरे बच्चे पीछे क्या देख रहा है, हैं? कोई दोस्त है पीछे तेरा? अबे मैं तेरा सबसे अच्छा दोस्त हूँ यार। अब देखो बेटा इससे एक छोटा सा सवाल करके देख लेते हैं।
ये नॉर्थ है और ये साउथ है, ठीक है भाई। अब मैं ये बोल रहा हूँ कि देखो ये जो गोल मैंने दिखा रखा ना, ये नॉर्मली एक रोटर है। अब जैसे थ्री डी एज्यूम करेंगे कि जो रोटर है ये ऐसा ही नहीं है, ये रोटर है ऐसे लंबा फैला हुआ, ठीक है, जैसे बोतल है ना तो रोटर ऐसे फैला हुआ है पीछे तक, ये रोटर ना, तुम्हें तो सिर्फ ये फ्रंट व्यू दिख रहा है, ऐसे फैला हुआ है पीछे। तो अभी हमने यहाँ पर ये कहा कि अगर हम देखो बेटा यहाँ पर और ये, ये मैंने बोला ए और ये बोला मैंने ए डैश। ए और ए डैश का मतलब होगा कि एक Coil के दो सिरे होते हैं यार, दो साइड, एक को टॉप कहेंगे एक को बॉटम कहेंगे। तो फिलहाल इस कंडीशन को ऑब्जर्व करना, देखो इधर से नॉर्थ आया, इधर साउथ है, तो अभी ये गोला है, एक कंडक्टर यहाँ है, पोजीशन इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा एज्यूम करने की शक्ति अच्छी रखें इसमें। एक कंडक्टर यहाँ दिखाया है, ठीक है, और एक कंडक्टर यहाँ दिखाया है। मैं बोल रहा हूँ कि इस स्थिति में Coil रखी है और फिर मैं इसको बी और बी डैश पे कर दूं, तो मुझे ये बताओ किसमें ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा और किसमें जीरो होगा। हम्म, बी और बी डैश में जीरो कर दूं यार, अभी तो समझाया। ए और डैश में जीरो होगा, ये खड़ा हो जाओ कौन सा भाई, कैसे यार, तो साइड तो ये हुआ ना यार दोस्त, सामने से देखना, ये, ये किनारा दिख रहा है दोस्त, ये मैंने ये तो लगा रखा है यार, ए, ए, ये, ये नहीं है, देखो एक ए ये मेरा ए डैश इधर है, तो इधर से क्या दिखा रखा है मैंने, नॉर्थ आ रहा है और इधर साउथ है, तो ये वाली पोजीशन क्या दिख रही है तुम्हें? अरे यार magnetic field क्या लाइन नहीं दिख रही क्या? तो क्या होगा, मैक्सिमम होगा ना, बस बैठ जाओ, हो गया सही। और अब देख भाई, अब इस कंडक्टर को यहाँ भेज दो, यहाँ वाले पे। ये मत सोचो, देखो ना कोई भी चीज जितनी बोर्ड पे बनेगी ना, ये बोर्ड है प्लेन भाई। अब जैसे मैं तो रोटर भी ऐसे ही दिखाऊंगा, लेकिन रोटर का मतलब ऐसे थोड़ा है कि एक पत्ती होगी, रोटर तो ऐसे कोई लंबा होगा कोई बड़ा होगा। तो जैसे ये फ्रंट व्यू दिखाया जाता है इसमें पढ़ाते समय, तो फ्रंट व्यू पे अब ये कंडक्टर एक यहाँ है ऊपर और एक बेटा नीचे है, ठीक है। तो जैसे ही एक ऊपर कंडक्टर है, इधर से क्या दिखा रखा है, magnetic field. तो भाई मैं कहूंगा कि ए और ए डैश में ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा और मैक्सिमम दिखाएंगे।
और बेटा बी और बी डैश में जीरो इंड्यूस्ड ईएमएफ। अरे कर देंगे पूरा रिलेट, क्यों टेंशन ले रहा, कहीं हम भाग गए भाई, पूरा रिलेट कर देंगे। ये चीज इतनी जल्दी रिलेट हो जाती तो फिर क्या दिक्कत थी। चलिए बताइए, तो बोतल तो रिलेट कर पा रहा होगा कि ये बोतल है, हैं? बोतल यही रिलेट करना, कभी कोई और बोतल रिलेट कर बैठे तो दिक्कत हो जाएगी। देख बेटा ये है, हमने अभी क्या पढ़ा, ये हुआ कुछ यार, दो कंड यार, पोजीशन तो हर चीज की हो सकती है ना, मैक्सिमम ऐसे। एक बात बताओ, अगर मैं ये कहता हूं कि एक नंबर है पांच, ठीक है, एक नंबर दिया है पांच, अगर मैं पांच को बदल के माइनस पांच कर दूं तो मुझे चेंज बताओ कितना हुआ है, दस का होगा। हाँ। और कहीं मैं ये कहूं कि जीरो से बदल कर जीरो ही कर दूं तो चेंज कितना हुआ, जीरो ही तो दिखाओगे। तो एक ऐसी कंडीशन है देखो, जैसे मैंने अभी जो Coil ले रखी ना, ये सिंगल टर्न Coil है, ये Coil है भाई, ये जो ये डेस्क रखी ना इधर, ये नॉर्थ पोल है, और ये दीवार जो रखी है इधर साउथ पोल, तो magnetic field इधर ही जा रहा होगा। अब जरा इसको ध्यान से देखना, ये वाली पोजीशन है, तो magnetic field इस तरफ से इस वाले कंडक्टर पे टच होगा। तो चलो फाई ले लेते हैं। अगर कंडक्टर पर एक साइड पे एंटर करे, अगर तुम उसको पॉजिटिव एज्यूम कर रहे हैं तो इसके रेस्पेक्ट में अगर कुछ बाहर जाएगा तो उसको तुम्हें निगेटिव करना पड़ेगा। और अगर इसको निगेटिव कर रहे हो इस तरफ से, देखो इस पे एंटर किया और इससे बाहर गया, तो इसके रेस्पेक्ट में जो magnetic field दिखा है वो उसका नेचर दो अलग अलग किस्म से देखोगे कि यहाँ से इस कंडक्टर पर magnetic field ने आकर हिट किया, यानी कि अंदर आया, और यहाँ से ये बाहर गया। तो अगर इसे अंदर आने वाले को तो पॉजिटिव लेगा भाई, तो इसको बाहर जाने वाले को निगेटिव लेना पड़ेगा। अब ये पोजीशन है देखो इसमें, तो अगर इधर से जितनी magnetic field आएंगी लाइंस, तो उस वाले से उतनी magnetic field लाइन बाहर जाएगी। तो बेटा magnetic field की लाइन आने वाली और जाने वाली दोनों कंडक्टर पर सेम है। तो अगर यहाँ फाई है तो उस पर माइनस फाई है। अब ये बताओ कि ये वाली पोजीशन है, मैंने बहुत कम समय में नेग्लिजिबल टाइम में मैंने थोड़ा सा इसको ये किया, तो जो वैल्यू चेंज होती हुई दिखेगी मुझे, जो देखूंगा मैं नेग्लिजिबल टाइम में, वो फाई से माइनस फाई दिखेगी। तो फाई से माइनस फाई मैग्नेटिक फ्लक्स कितना होगा, फाई माइनस साइन फिर माइनस फाई, तो फ्लक्स परिवर्तन कितना होगा? टू फाई। कितने समय में? मैं तो बोल रहा हूँ ना, ना के बराबर नेग्लिजिबल टाइम में, वेरी स्मॉल टाइम। तो एक बात बताओ, नीचे टाइम बहुत कम है, स्मॉल टाइम हमने पहले से लिया है, और फ्लक्स डी फाई ज्यादा है, तो फ्लक्स परिवर्तन की दर कितनी होगी? यार नीचे कम नंबर से भाग दोगे तो मैक्सिमम होगा। अच्छा, तो फैराडे का नियम यही था दोस्त कि जो ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा ये फ्लक्स परिवर्तन की दर के समानुपाती है। ठीक है जी। अब जरा ये पॉइंट देखना, आपने इस Coil को यहां से ए भाई ये कर दिया, ये किया ना, देखो दोनों कंडीशन को ऑब्जर्व करना ध्यान से। यहां एक सिरे पर एंटर कर रहा था, दूसरे सिरे से छोड़ रहा था। अब इसे ना यहां कर दो। अब जरा दो कंडीशन पढ़ लो, दोनों में क्लियर हो जाएगा कॉन्सेप्ट। या तो ये बोल दो इस वाली स्थिति में कि सर ये तो magnetic field लाइन पूरी की पूरी बीच में से भाग जाएंगी, या तो ये समझ लो। अगर तुम ऐसे नहीं समझना तो देखो सेम कंडक्टर पर, इसे एक ही कंडक्टर पर यहां से आएगा अंदर, यहां से जाएगा बाहर। यार ये अलग कंडक्टर हुआ, अब तो ये अलग। यहां दोनों क्यों थे? क्योंकि इसी एक ही एक्सिस पर थे, तो दोनों पर सेम फ्लक्स एक साथ आया। यहां पे देख लो, तो इसी से आया अंदर, इससे बाहर भेज दो, यही तो कर रहे हो। तो अगर ये आपने फ्लक्स ले रखा है फाई, वैसे तो बीच में से भाग गए सारी लाइन है, लेकिन अगर फिर भी आप कहोगे नहीं नहीं सर इस पे भी तो होगा, तो आप मान लो क्या होगा, एक किनारे पे तुम फाई मानोगे, इसी के दूसरे वाले किनारे पर अलग कंडक्टर तो नहीं दिख रहा, यही तो सेम लाइन थी, तो आप कहोगे सर फाई है। तो फ्लक्स परिवर्तन जो तुम्हें दिखेगा फाई माइनस फाई, वो कितना होगा? जीरो। तो इस वाले लाइन पर मुझे फ्लक्स परिवर्तन की जो दर है वो जीरो दिखेगी। अब ये वाली पोजीशन बताओ कौन सी बैठ रही है Coil की, परपेंडिकुलर, और ये वाली पैरेलल, वही मैं बात कर रहा हूं। तो जब भी कभी किसी magnetic field के पैरेलल में Coil आएगी तो उसमें मुझे मैक्सिमम इंड्यूस ईएमएफ दिखेगा, लेकिन जब भी परपेंडिकुलर आएगी तो मुझे जीरो दिखेगा, क्योंकि फैराडे का नियम यही था कि फ्लक्स परिवर्तन की दर के समानुपाती है। अब जैसे ये अलग-अलग कुछ सिचुएशन हमने देखी भाई, तो ये वाली सिचुएशन वही तो है कि सारी लाइनें मैंने दिखा दी, बीच में से भाग गई, जो सारी लाइनें हैं वो बीच में से चली गई, तो वहां पर मुझे डी फाई डी टी कुछ दिखा नहीं, तो मैंने बोल दिया जीरो। तो इस वाली कंडीशन को इलेक्ट्रिकली मैं इससे रिलेट करूंगा क्योंकि ईएमएफ जीरो है। फिर इसे मैंने घुमा के क्या कर दिया, पैरेलल। भाई 360 अगर मैंने यहां से शुरू किया है तो मैं इसको घुमाऊंगा, और घुमा, घुमाना तुम्हारे अपनी चॉइस है, तुम इधर घुमा लो इधर घुमा लो, 360 पूरा करना है। तो मैंने इसको यहां से पैरेलल कर दिया। तो जैसे ही मैं इसको पैरेलल लेकर आया तो मैकेनिकली कितना ट्रैवल कर रहा था मैं, यहाँ तो मैंने 90 किया, लेकिन मुझे यहाँ क्या दिखा कि जैसे मैं यहाँ से यहाँ पहुंचा तो मुझे मैक्सिमम दिखा, और मैक्सिमम साइन में कहाँ मिला करता था, 90 पे मिला करता था।
फिर तुमने इसको यहां लाए थे, फिर ऐसे कर दिया, तो फिर से ईएमएफ इंड्यूस्ड जीरो। फिर से दूसरी वाली साइड में, पहले अगर ये साइड इधर थी, दो अलग अलग पोजीशन, तो घूम के ये अब इधर है, ये इधर है, तो 180 आपने ये यहाँ से, यानी कि इसका 180, नहीं सॉरी ये वाली पोजीशन आ गई ना, हाँ ये, तो जब ये वाली पोजीशन आएगी फोर्थ वाली पोजीशन, तो फिर से parallel to the magnetic field, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में है। कैसे? पहले ये सिरा रेड वाला इधर था, अब ये सिरा घूम के रेड वाला इधर हो गया, तो क्या दिखा हमें माइनस के <clears throat> मैक्सिमम वैल्यू। तो ये पोजीशन अलग अलग हो रही है और इनके अकॉर्डिंग देखो हम लोगों को जो इलेक्ट्रिकल डिग्री के अकॉर्डिंग मिल रहा है, हम लोगों को कुछ ये वेवफॉर्म मिली है। अब मैंने इसी चीज़ को वेरीफाई करने के लिए एक छोटा सा सवाल ये दे दिया। तो जब भी कभी कॉइल या conductor along the magnetic field place किया जाएगा तो कितना होगा उसमें मैक्सिमम, और जब भी परपेंडिकुलर दिखेगा तो जीरो। अब जैसे मैं एक सवाल करता हूं आपसे, मैं ये बोल रहा हूं कि एक वर्टिकल, वर्टिकल तो ये ना, एक वर्टिकल magnetic field है। अब मैंने कॉइल ले ली भाई, एक वर्टिकल magnetic field में अगर मैं वर्टिकल डायरेक्शन में किसी कॉइल को रोटेट करवाता हूं तो वर्टिकल बोले तो दोनों के बीच में सेम एंगल। अरे वर्टिकल magnetic field में वर्टिकल पोजीशन में अगर कॉइल को घुमाता हूं तो दोनों के बीच सेम डायरेक्शन, तो मुझे इंड्यूस्ड ईएमएफ दिखेगा मैक्सिमम। लेकिन अगर मैं ये लिख देता कि एक वर्टिकल magnetic field है और उसमें मैं हॉरिजॉन्टल पोजीशन में डिस्क या कॉइल को रोटेट करवाता हूं तो आप सीधे कहना जीरो। ठीक है जी। तो जब भी कभी ये ऐसा नहीं है कि मतलब पूरा फोकस लगा दो अभी समझना है, ये वैसे भी कई बार आते रहेंगे चीज़ें मशीन में, लेकिन ट्राई करें भाई इसको रिलेट करने की और समझने की। तो ये हो गया जी हमारे पास फैराडे का नियम।